हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे give and cotter joint. Previous video में हम आपको बताए थे कि स्पाइगट एंड सॉकेट जॉइंट कैसे बनाते हैं। इस वीडियो में मैं आपको गिव एंड कॉटर जॉइंट कैसे बनाते हैं सिखाऊँगी। इसके पहले हम देखते हैं गिव एंड कॉटर जॉइंट हम कहाँ यूज करते हैं। इस जॉइंट को जो दो स्क्वायर एंड वाला जो रॉड होता है, यानी कि वर्गाकार सिरे वाले जो छड़े होते हैं, उसे समान अक्ष पर जो टेम्पररीली यानी कि अस्थायी रूप पे जोड़ने के लिए हम गिव एंड क्वार्टर जॉइंट को यूज करते हैं। ठीक है, अब मैं आपको ये दिखाऊँगी इस वाले जॉइंट के लिए आप चार, जैसे मैंने आप लोगों को कल वाले ड्राइंग में दिखाई थी स्पाइगट एंड सॉकेट जॉइंट में, जैसे सॉकेट को स्पाइगट को अलग अलग करके दिखाई थी, वैसे ही जिब एंड क्वार्टर जॉइंट के लिए भी मैं चार हिस्से जो अलग अलग है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, ये जो है इसे कहते हैं फॉर्क। क्या कहते हैं इसे? फॉर्क। ठीक है, ये फॉर्क है, ये रॉड है, ये है हमारा जिब और ये है हमारा क्वार्टर। इस वाले हिस्से को इस वाले हिस्से के साथ फिट कराते हैं। ये रॉड इसके अंदर जाता है, इसके अंदर जाने के बाद फिर ये वाला जो जीभ है, इस वाले जीभ को यहाँ से जैसे देखिए यहाँ पे है, यहाँ देखो ऊपर देखो जो यहाँ है, ऐसे ही हम क्या करते हैं फिर इस वाले रॉड को ऐसे फिट करने के बाद हमारा जो क्वार्टर वाला पोर्शन है उसके बाद क्वार्टर वाला पोर्शन फिट होता है। जैसे देखिए यहाँ पे क्वार्टर वाला पोर्शन देखो फिट हो गया। ठीक है, ऐसे हम जीब एंड क्वार्टर्स को देखो अलग अलग हिस्से में देख लिया। चार हिस्सा है इसका, एक है फॉक, एक है रॉड, एक है जिब और एक है क्वार्टर। इस चार ड्राइंग को असेंबली करके मैं अब आपको सिखा रही हूँ कैसे जीब एंड क्वार्टर जॉइंट बनाते हैं। आइए, एट फर्स्ट मैं हर टाइम आपको सिखाती हूँ कि ड्राइंग करने के पहले ही एक क्या करोगे आप लोग, सेंटर लाइन ले लीजिए। देखिए मैंने एक बड़ा वाला सेंटर लाइन ले लिया। सेंटर लाइन लेने के बाद आप लोग क्या करोगे, जो हमारा क्वार्टर का हिस्सा था, फॉग का जो हिस्सा था, उस वाले फॉग के हिस्से को जो हमारा ये हिस्सा है, ये देखिए यहाँ आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। जो ये वाला हिस्सा है हमारा फॉग का, ठीक है, फॉग का, फॉग का जो ये हिस्सा है, ये देखिए यहाँ पे कितना है, 28 है। तो देखिए मैं यहाँ 28 ले रही हूँ। तो मिड पॉइंट से 28 को हम कैसे डिफाइन करेंगे, 14 ऊपर 14 नीचे, एम आई राइट? देखिए स्टूडेंट्स ये 14 है तो 14 ऊपर ले लिया, 14 मैंने नीचे ले लिया। तो ये हो गया हमारा हिस्सा एक। नेक्स्ट क्या करेंगे हम, यहाँ से ले लीजिए आप 26, कितना लेना है 26, all dimension are in M M, that is our 26, right. Next आप ले लीजिए यहाँ से 10, दोनों तरफ से 10 10 ले लीजिए आप, ये 10 ये 10, गॉट it. Next इस वाले पॉइंट से ले लीजिए टोटल 46, कितना लेना है 46, 4.5 और 0.1, that is our 46, got it. Next दोबारा वही काम करना है हमें, ये मैं फॉग बना रही हूँ, है ना, 10 यहाँ ले लो और 10 अंदर लेके इस वाले पोर्शन कितना भी बाहर जा सकता है। यहाँ देखिए मैं एक कट लगा देती हूँ, यानी कि ये इसका जो डिस्टेंस है ये कितना भी हो सकता है, बस हमें इतन-, इस वाले डिस्टेंस से मतलब रखना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इसके बाद जो हमारा क्वार्टर वाला पार्ट मैं आपको दिखाई थी, शो अप कराई थी मैंने एक क्वार्टर वाला पार्ट, ये जो देखिए ये है हमारा क्वार्टर वाला पार्ट। क्वार्टर वाले पार्ट पे देखिए कि ये जो टोटल लंबाई दे रखा है यहाँ पे, टोटल लंबाई आप देखिए 120 है, कितना है 120 है, और इसका थिकनेस जो है 8 है, वो तो डिपेंड करता है इसके ऊपर, ये हम ड्राइंग, अ, टॉप व्यू में दिखाएँगे। पहले आप देख लो ये जो क्वार्टर हम फिट करेंगे उसका हाइट कितना है 120 है। ओके चलिए 120 मतलब 60 मिड पॉइंट से, मिड पॉइंट से 60 इधर ले लो, 60 ऊपर 60 नीचे। देखिए पूरा इस वाले पॉइंट से मिल गया, फिर 60 ऊपर ले लिया और 60 देखो मैंने नीचे ले लिया, एक लाइन ले लिया, गॉट it.
कल मैंने आपको सिखाई थी क्वार्टर जो होता है थोड़ा सा टैपर में होता है, है ना। हमारा जो टैपर है ऊपर आप ले लो थर्टी, एक तरफ से टैपर बनाना, ये ले लीजिए आप थर्टी और नीचे के पोर्शन आप ले लीजिए ट्वेंटी टू और फिर आप इसे ऐसे ही मिला दीजिए। गॉट it? देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ तक हमारे कुछ प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हमारा बन गया यहाँ तक। नेक्स्ट आप देखिए, देखिए हमारे इस वाले पोर्शन मैंने बना दिया। इस क्वार्टर के बाद फिर हमारा देखो ये जो लगा रखा है ये क्या है, जिप वाला पोर्शन है, है ना। जिप वाला जो पोर्शन है वो ड्राइंग करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए ये जो पॉइंट है, जो हमारा क्वार्टर का जो ये वाला पॉइंट है, एकदम एंड वाला जो पॉइंट है, यहाँ से आप ले लो थर्टी फाइव। कितना लेना है आपको, आप ले लो थर्टी फाइव। यहाँ आया थर्टी फाइव। देखिए मैंने यहाँ से थर्टी फाइव लिया। थर्टी फाइव लेने के बाद जो हमारा क्वार्टर है, क्वार्टर का जो हाइट है, क्वार्टर का हाइट देखिए यहाँ पे दे रखा है forty eight. Inner to inner जो हाइट है that is our forty eight. उसके बाद टेन ऊपर है, नीचे भी टेन है, ठीक है। ये कितना है, फिफ्टीन है, ठीक है। फिर फोर्टी एट, फोर्टी एट का हाफ कितना है, twenty four, am I right? देखिए ट्वेंटी फोर लेके यहाँ और यहाँ ले लिया मैंने twenty four, sorry forty eight ले लिया। फोर्टी एट लेने के बाद हम क्या करेंगे, इस वाले देखिए, इस वाले जो पोर्शन है यहाँ ले लीजिए आप सेवन। कितना लेना है आपको, सेवन लेना है, ठीक है। देखिए ये मैंने ले लिया सेवन और यहाँ पे भी मैंने ले लिया सेवन। सेवन लेने के बाद देखिए दोनों तरफ से सेवन सेवन है। सेवन लेने के बाद यहाँ आप ले लीजिए टेन। नेक्स्ट यहाँ भी आप ले लीजिए टेन। ले लिया। लेने के बाद आप इसे नॉर्मली मिला दीजिए।
गॉट it देखिए, हमारा फॉग वाला पोर्शन थोड़ा सा बना है क्वार्टर बन गया और जिप बन गया। देखो रॉड वाला पोर्शन यहाँ से कंटिन्यू होएगा, अब होगा। अब देखो, हमारा जो ये वाला पोर्शन है, इस वाले पोर्शन को देखो आप, ध्यान से देखना। इस वाले पोर्शन का जो रॉड है, वही यहाँ तक जाएगा। एम आई राइट तो हर क्वार्टर्स को जब भी हम जिप को रॉड के साथ जब भी फिक्स करते हैं, बीच में पॉइंट फाइव या पॉइंट थ्री का एक गैप रखना ज़रूरी होता है। वन टू थ्री ठीक है? पॉइंट थ्री का हमने एक गैप रख दिया। स्पाइगॉट में भी मैं दिखाई थी आपको एक गैप के लिए। नेक्स्ट क्या करोगे? यहाँ से आप ले लो ट्वेंटी सेवन इस वाले पॉइंट से ले लो आप ट्वेंटी सेवन देखिए मैंने ले लिया ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन लेने के बाद आप क्या करोगे? यहाँ तक आया ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन के बाद अब इस वाले पॉइंट का, इस वाले जो लाइन है, इसका प्रोजेक्शन लाइन ले लीजिए। देखिए, दोनों तरफ़ से मैंने ले लिया projection line. Am I right projection line कहाँ तक होएगा? कहाँ तक खींच सकते हैं हम प्रोजेक्शन लाइन को? ट्वेंटी सेवन तक। चलिए हमने ट्वेंटी सेवन तक प्रोजेक्शन लाइन खींच लिया। एम आई राइट नेक्स्ट क्या करोगे? इसे यहाँ फिट करा दो। गॉट it फिर नेक्स्ट क्या है? ट्वेंटी सेवन तक हमने ले लिया। ये हमारा टेन है। ये देखो, यहाँ भी हमारा टेन था। ये भी टेन था तो इसी वजह से ये भी टेन है, ये भी टेन है। टेन के बाद ये जो रॉड वाला पोर्शन है, ये तो बाहर के तरफ़ ये जैसे यहाँ भी जा रहा है, देखो, वैसे वहाँ भी हम कितना भी उसे जा सकता है, ठीक है। देखिए मैंने कट लगा दिया, ठीक है स्टूडेंट्स। ये देखिए हमारा ये बन गया जिव एंड क्वार्टर जॉइंट का असेंबली पार्ट। ये क्या बना है? फ्रंट व्यू। मैं आपको टॉप व्यू भी बनाना सिखाऊँगी, उसके पहले जो मैं सिखाती हूँ डेली सेक्शन पॉइंट करना, डायमेंशन लाइन देना, मैं आज सिखा दूँगी तुम्हें पूरा। देखिए जो हमारा रॉड वाला पार्ट है, मैं रॉड वाले पार्ट को तो मैं हमेशा सिखाती हूँ सेक्शन लाइन ड्रॉ करने के लिए। रॉड वाले पार्ट के लिए तो देखिए मैंने ऐसे सेक्शन लाइन ड्रॉ कर दिया।
देखिए हमारा रॉड वाला पोर्शन देखो यहाँ भी जा रहा है। तो ये जो है एंगल कितने डिग्री का एंगल होता है मैं सिखा चुकी हूँ ऑलरेडी, आपको बता चुकी हूँ। 45 डिग्री एंगल पे आप हैच लाइन ड्रॉ करना, हैच लाइन सेक्शन लाइन कुछ भी कह सकते हो, है ना। ये क्लियर कॉन्सेप्ट में आने के लिए हम यूज़ करते हैं। देखिए मैंने हल्के हाथ से दे दिया। अब जो हमारा फॉक वाला पोर्शन है, फॉर्क वाला पोर्शन को देखो मैं इधर से कर रही हूँ आज, तो फिर आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि हाँ ये फॉक वाला पोर्शन का सेक्शन पॉइंट है, ये रॉड वाला पोर्शन का है। नेक्स्ट, ये 45 डिग्री एंगल्स पे होते हैं। आप लोग ड्राफ्टर से 45 डिग्री एंगल बना सकते हैं। मैं फ्री हैंड में कर रही हूँ इसी वजह से। इस चैप्टर्स के ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा ही ऐसे टाइप के क्वेश्चन आता है। देखिए देखिए मैंने पूरा हैच लाइन ड्रॉ कर दिया। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इसे इसका जो कॉर्नर पार्ट है, ये कॉर्नर पार्ट ना थोड़ा सा बेंड हो जाता है, बिल्कुल ही सीधा सीधा नहीं होता, थोड़ा सा बेंड होता है, है ना। यहाँ भी अब जो क्वार्टर हमारा बन गया, यहाँ भी थोड़ा सा, कुछ नहीं, बस कॉर्नर वाला पोर्शन को थोड़ा सा ऐसे राउंड बना देना। Got it. Next इस पोर्शन को भी हम्म, हम्म, ठीक है, जो हमारा इम्पोर्टेंट लाइन है अब मैं उसे डार्क कर रही हूँ। देखिए डार्क कर दिया।
अब मैं डायमेंशनिंग दे देती हूँ। डायमेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको डायमेंशनिंग आप प्रॉपरली नहीं दोगे तो फिर देखो ड्राइंग ज़ीरो हो जाएगा ड्राइंग में, ठीक है। आपको मैं हमेशा सिखाती हूँ आप लोगों को कि dimensioning is very important, okay. देखिए, ठीक है, अब ये कितना है, ट्वेंटी एट फाइव, मतलब इसका जो डाया है ट्वेंटी एट है। ये यहाँ से यहाँ तक ट्वेंटी एट है, ये यहाँ से यहाँ तक कितना है ट्वेंटी सिक्स, ये तो सिखाई थी मैं। ये है ट्वेंटी सिक्स, ये यहाँ से यहाँ तक है कितना था फोर्टी सिक्स। नेक्स्ट, अच्छा जो मैं हमेशा बताई थी आपको कि हर क्वार्टर्स को ज्वाइन करने के पहले थोड़ा पॉइंट थ्री का गैप रख देना एक, यहाँ पे मैंने नहीं रखी थी तो मैंने ले लिया। देखिए एक मैंने पॉइंट थ्री का गैप कर दिया, ठीक है। ये कितना है थ्री, एक तरफ डायमेंशन कर दो वही बहुत है। ऊपर का पोर्शन जो है हमारा कितना है, that is our thirty, और ये है हमारा ट्वेंटी टू। यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है ये कितना था थर्टी फाइव।
ठीक है। नेक्स्ट जो यहाँ से यहाँ तक की टोटल जो लेंथ है that is our कितना है, फोर्टी एट। ठीक है, ये टोटल कितना था, फोर्टी एट। ये यहाँ से यहाँ तक कितना है, आप लोग हेड से ही से कर लेना ड्राइंग, सेवन। ये यहाँ से यहाँ तक आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आपको पता है ट्वेंटी एट जो ये वाला पोर्शन जा रहा है यही है। फिर ये दिखा देती हूँ मैं, ये यहाँ से यहाँ तक कितने जा रहा है, ट्वेंटी सेवन, और ये यहाँ से यहाँ तक जो छोटा वाला गैप है पॉइंट थ्री। नेक्स्ट ये है टेन, ये है टेन, ये टेन है, ये भी टेन है, ये भी यहाँ से यहाँ तक टेन है। देखिए यही टेन यहाँ पे कंटिन्यू हुआ, ठीक है। और फिर जो यहाँ से यहाँ तक की जो है वो ट्वेंटी एट है, उधर भी ट्वेंटी एट है, इधर भी ट्वेंटी एट ही है, ठीक है। ये देखिए हमारा बन गया क्या, फ्रंट व्यू बना दी मैंने। अब मैं इसका टॉप व्यू भी बना रही हूँ, इसका साइड व्यू नहीं होता, टॉप व्यू बनता है, ठीक है। देखिए एट फर्स्ट मैंने एक बेस लाइन ले लिया। नेक्स्ट आप क्या करोगे, सेम प्रोसेस, आप एक मिड पॉइंट ले लीजिए, नहीं तो फिर आपको ड्राइंग करने में प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। मिड पॉइंट लेने के बाद आप क्या करोगे, देखिए हमारा जो ये पोर्शन था, ऊपर से देखेंगे तो हम ये पोर्शन दिखाई देगा हमें ट्वेंटी एट था, तो ट्वेंटी एट का मतलब फोर्टीन है। देखिए मैंने ऊपर से ले लिया फोर्टीन, यहाँ से भी फोर्टीन ले लिया, ठीक है। यही लाइन मैं हल्के हाथ से खींच रही हूँ अभी।
फिर मैं यहाँ तक कर लेती हूँ और फिर यहाँ पे एक थोड़ा सा कट लाइन दे देती हूँ, मतलब इस वाले लाइन से कट है, कितना भी हो सकता है हमारे ये, ठीक है। नेक्स्ट हमें चाहिए कहाँ से कहाँ तक की, हमें चाहिए हमारा ये वाला जो पॉइंट है, यहाँ से आप एक प्रोजेक्शन लाइन ले लीजिए, इस वाले पॉइंट से भी एक प्रोजेक्शन लाइन ले लीजिए, ठीक है। ये माप के देख लेना, वन वन ट्वेल्व है, देखिए यहाँ भी है। इसके आप एक मिड पॉइंट ले लीजिए, इलेवन पॉइंट समथिंग है, ठीक है। मैंने बताई थी एक सौ ग्यारह, हम्म, एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह के करीब है, तो इलेवन पॉइंट समथिंग सही है। तो इलेवन पॉइंट इलेवन को अगर हम दो से डिवाइड करें तो क्या, कितना हो जाता है, five point five, five point five के करीब मैंने एक सेंटर पॉइंट ले लिया। देखिए मैंने एक सेंटर लाइन ड्रॉ कर लिया, ठीक है। फिर क्या करोगे आप, हमारा जो फॉग था, फॉग का जो ऊपर से हम जब देखेंगे फॉग को, देखिए ये जो फॉग था, फ्रॉक के जो ऊपर से हम देखते हैं, ऊपर से देखने से देखो ये कितना आएगा, एट, ठीक है। एट के मतलब जो हमारा मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट से क्या फोर ऊपर फोर नीचे, देखिए मिड पॉइंट से one two three four point four ऊपर और पॉइंट फोर नीचे। ये कहाँ तक जाएगा, यहाँ तक। ये जो हमारा जिप था, जिप से एक सेंटर लाइन ड्रॉ कीजिए, प्रोजेक्शन लाइन, और फिर क्वार्टर से भी प्रोजेक्शन लाइन ड्रॉ कीजिए। ड्रॉ करके आप बस इसे यहाँ तक की खींच के मिला दो। देखो बस बन गया हमारा। फिर नेक्स्ट क्या करोगे, जस्ट ये एट है, फिर क्या है, यहाँ से जो थर्टी था, थर्टी का प्रोजेक्शन ले लो, लेके थोड़ा सा इसे, जैसे मैंने उसमें भी सिखाई थी, थोड़ा सा इसे कर्व कर दो, यानी कि ये कर्व पोर्शन है, ठीक है। और जो कर्व करोगे, ये यहाँ भी थोड़ा सा शो ऑफ करा दो कर्व को। क्वार्टर्स में मैंने सिखाई थी आपको प्रीवियस, अ, वीडियो में, तो इसे मैं अब डार्क कर देती हूँ, बस हो गया।
इसमें डायमेंशनिंग कर दो। क्या? एट और हमारा जो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, ये है हमारा टोटल चाहे आप डायमेंशन नीचे भी दे सकते थे। वन वन टू ठीक है? नेक्स्ट ये तो आप हमेशा ही लिखोगे क्या? All dimension are in M M इसे भी दे देती हूँ। ये कितना था? ट्वेंटी एट ठीक है तो स्टूडेंट्स हमारा आज का जो टॉपिक था जीप एंड कॉटर जॉइंट देखिए मैंने इसका फ्रंट व्यू और टॉप व्यू ड्रॉ करके आपको सिखा दिया। ठीक है? Thank you.